अपने जमाने के स्टाइल आइकन देवानन्त जिनके आज 95th बर्थ एनिवर्सरी है इन्होंने उस जमाने में अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपने लुक्स की वजह से लोगों को दिवाना बनाया हुआ था खास बात तो ये है कि देवानन्त जो पहनते थे वो फैशन बन जाता था लड़किया तो इनके लिए जानते देती थी तो वहीं लड़कों में भी देवानन्त का अलग ही क्रेस था इतना ही नहीं, फैंस तो इनके लिए पागल थे, जिसकी वज़ा से इनके काले कोट पर लग गया था बैन बैन भी ऐसे ही नहीं, बलकि कोट की तरफ से लगाई गई थी देवानन्द के काले कोट पहनने पर पाबंदी जिहां, जब देव साहब वाइशर्ट के उपर काला कोट पहनते थे, तो मानों कहठाते थे उनका ये स्टाइल उस टाइम काफी मशूर हुआ था लड़कियां जब देवानन्द को इस लुक में देखती थी, तो वो उन पर मर मिटती थी इतना ही नहीं, देव साहब के लिए वो छट से छलांग लगा देती थी काले कोट में देव साहब को देखकर लड़कियां अपनी जान जोखें में डालने लगी थी कई लड़कियों ने देवानन्द के लिए सुसाइट करने की कोशिश भी की ये सब देखने के बाद कोट को इस मामले को गंभीरता से लेना पड़ा और इस तरह से देवानन्द के काला कोट पहनने पर कोट ने बैन लगा दिया था देवानन्द एक फैशन आइकन तो थे ही, इसके लावा वो अपनी डायलोग दिलीवरी के लिए फेमस थे देवानन्द ने हार्ट एटेक की बज़ा से 3 दिसंबर 2011 को इस दुनिया को अलविता कह दिया था लेकिन हिंदी सिनेमा में इनके दिये योगदान को हमेशा याद किया जाएगा अब्सकार जाएगा बड़ काल जाएगागा